Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी वैक्सीन एंड वैक्सीनेशन। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि write general account of vaccine and vaccination, तो इसको आपको लिखना है। और अगर वैक्सीन के बारे में पूछा जाए तो वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से आप देख लीजिएगा, वैक्सीन का पूरा डिटेल्स दिया हुआ है। तो क्या होता है vaccine and vaccination? Vaccine is an antigenic preparation of microorganisms such as bacteria, virus or their products administered for prevention or treatment of infectious disease. बोला जा रहा वैक्सीन जो होता है किसी भी इन्फेक्शियस डिजीज़ को रोकने के लिए, उसको ट्रीटमेंट करने के लिए माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा बनाया गया एक एंटीजेनिक प्रिपरेशन होता है। A vaccine for a disease is prepared from the microbe that cause the disease. बोला जा रहा वैक्सीन जो होता है वो डिजीज़ को रोकने के लिए जिस माइक्रोब के कारण जो डिजीज़ होता है उसी माइक्रोब से ट्रीटमेंट का, उसी माइक्रोब से मतलब एक तरह से मेडिसिन बना के उसको ठीक किया जाता है। Alive or killed microbes are used as such as vaccine. Alive और किल्ड माइक्रोब्स का यूज किया जाता है, मतलब जिंदा या फिर मरे हुए माइक्रोब्स का भी यूज किया जाता है वैक्सीन बनाने के लिए। Whole cells, toxin, protein, DNA, R DNA, E T C can be used as vaccine. जो माइक्रोब्स का जो यूज़ किया जाता है उसमें या तो पूरे सेल्स को लिया जाता है या फिर टॉक्सिन को लिया जाता है या फिर प्रोटीन, डीएनए, आर डीएनए को लेके उसका मतलब ट्रीटमेंट बनाया जाता है, वैक्सीन बनाया जाता है उसका। Vaccine are given through any of the following routes. Vaccine को कैसे दिया जाता है? तो या तो ऑरल दिया जा सकता है, या तो सबक्यूटेनस दिया जा सकता है, या फिर इंट्रामस्कुलर दिया जा सकता है। और याद रखिएगा वैक्सीन को जो है सबसे पहले ये लैटिन वर्ड से आया है। वैक्सीन का मतलब होता है काउ, ठीक है। और ये जो वैक्सीन जो है इसको खोजा गया था एडवर्ड जेनर के द्वारा 1796 में। ये कभी-कभी एमसीक्यू में पूछ लिया जाता है। The injection of vaccine is called vaccination. और जो वैक्सीन को जो इंजेक्शन के द्वारा दिया जाता है उसको वैक्सीनेशन कहा जाता है। First injection of the vaccine is called priming dose. जो पहला इंजेक्शन जब दिया जाता है वैक्सीन का तो उसको प्राइमिंग डोज कहा जाता है। The subsequent injection of the same vaccine is called booster dose. जब एक ही तरह के वैक्सीन का जब सब्सिक्वेंट इंजेक्शन दिया जाता है तो उसको बूस्टर डोज कहा जाता है। द कॉमन वैक्सीन और कॉमन वैक्सीन मतलब जो ज़्यादातर जब होता नहीं ये यूज किया ही जाता है, तो एक पोलियो वैक्सीन होता है, बीसीजी वैक्सीन होता है और डीपीटी वैक्सीन होता है। आपने सुना होगा जो बच्चे होते हैं तो उनको जैसे पोलियो वैक्सीन, बीसीजी का टीका और डीपीटी का टीका लगाया जाता है। Vaccine are classified into following types. Vaccine को कितने भाग में बताया गया? तो कुछ ऐसे हैं जैसे होमोलोगस वैक्सीन। होमोलोगस वैक्सीन जो होता है ये एक तरह का ऐसा वैक्सीन होता है जो एक ही माइक्रोब के द्वारा बना के इसको तैयार किया जाता है। उसी के मतलब एक माइक्रोब है उसके वजह से डिजीज़ फैला और उसी माइक्रोब का यूज करके मतलब वैक्सीन उसी माइक्रोब से वैक्सीन बना के उसको ठीक किया जाता है। उस तरीके को कहा जाता है होमोलोगस वैक्सीन। जैसे इसमें आता है होमोलोगस वैक्सीन में कॉलेरा वैक्सीन आता है।
उसके बाद हेट्रोलोगस vaccine. हेट्रोलोगस vaccine जो होता है, ये vaccine एक माइक्रोब से बनाया जाता है, लेकिन किसी दूसरे माइक्रोब की वजह से इन्फेक्शन को, मतलब किसी दूसरे माइक्रोब की वजह से इन्फेक्शन हुआ है और उसको किसी दूसरे माइक्रोब का यूज करके vaccine बना के फिर यूज किया जाता है ठीक करने के लिए, तो उसको हेट्रोलोगस vaccine कहा जाता है। और सेलुलर vaccine, ये सेलुलर vaccine जो होता है ये बहुत सारे माइक्रोब्स को मिला के किया जाता है, जैसे कि पोलियो vaccine. उसके बाद आता है सब सेलुलर vaccine, ये टॉक्सिन और केमिकल्स का यूज करके बनाया जाता है, मतलब माइक्रोब्स के टॉक्सिन और केमिकल्स के लेके vaccine तैयार किया जाता है, उसको सब सेलुलर vaccine कहा जाता है। उसके बाद एटेन्यूटेड vaccine, ये क्या होता है, तो ये किसी लाइव vaccine होता है, मतलब अगर किसी लाइव माइक्रोब से तैयार किया जाता है, जैसे कि इसमें एग्जांपल में आता है बीसीजी vaccine. उसके बाद इनएक्टिवेटेड vaccine, ये क्या होता है, तो ये किसी मरे हुए माइक्रोब से बनाया जाता है, इसमें आता है वॉपिंग कफ vaccine आता है। उसके बाद टॉक्सॉइड vaccine, ये क्या होता है टॉक्सॉइड vaccine, तो टॉक्सॉइड vaccine जो है ये बनाया जाता है बैक्टीरियल टॉक्सिन से बनाया जाता है, और इसके एग्जाम्पल में डिप्थीरिया आता है, डिप्थीरिया का vaccine आता है और टिटेनस का vaccine आता है। उसके बाद सब यूनिट vaccine, सब यूनिट vaccine जो है ये पॉलीसेकेराइड से या फिर प्रोटीन यूनिट से बनाया जाता है, मतलब बैक्टीरिया का जो पॉलीसेकेराइड होता है और प्रोटीन यूनिट होता है उनसे ये vaccine बनाया जाता है, सब यूनिट vaccine. उसके बाद रिकॉम्बिनेंट vaccine, ये क्या होता है, तो ये vaccine जो है ये तैयार किया जाता है रिकॉम्बिनेंट टेक्निक के द्वारा इसको तैयार किया जाता है, इसीलिए इसका नाम रिकॉम्बिनेंट vaccine रखा गया है। उसके बाद मिक्स्ड कंबाइंड vaccine, ये क्या होता है, तो मिक्स्ड vaccine जो होता है ये एक तरह से एक तरह का इम्यूनाइजिंग एजेंट होता है, किसी भी vaccine मतलब ये मतलब ना मिला जुला होता है। इसमें ज़्यादातर आता है डीटी आता है, डीपी का टीका आता है, ट्रिपल vaccine आता है। उसके बाद डीएनए vaccine, DNA vaccine एक तरह का फिर डीएनए vaccine होता है, फिर होता है आपका multivalent vaccine. The vaccine contains a very small dose of the pathogen, pathogen का बहुत ही कम अमाउंट का होता है ये vaccine. The pathogen entering the cells produces cell mediated immune response and the pathogen present in the intercellular space produce humoral immune response. जो pathogen जो होते हैं वो सेल के अंदर जाते हैं और प्रोड्यूस करते हैं सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स, और जो पैथोजन्स मौजूद रहता है इंटरसेलुलर स्पेस पर वो प्रोड्यूस करता है ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स। उसके बाद importance of vaccine, vaccine का क्या यूज़ होता है, तो vaccine primes the body to attack an infected pathogens. Vaccine जो है वो इन्फेक्ट जो पैथोजेंस इन्फेक्ट करता है उसको ठीक करने में काम करता है, उस पर अटैक करके। The body develops immunity, body में इम्यूनिटी का वो डेवलप करता है, मतलब किसी रोग से लड़ने का क्षमता को वो डेवलप करता है। इन्फेक्शियस डिजीज आर प्रिवेंटेड, जो इन्फेक्शन जो मतलब संक्रमण से जो बीमारी होता है उसको ठीक करता है, उसको रोकता है। स्नैक बाइट इज ट्रीटेड, इतना कि सांप काटने पर भी इसका उपचार vaccine के द्वारा किया जा सकता है, मतलब ठीक हो जाता है।